Hello everyone, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का एक और नई वीडियो पर। दोस्तों आज के इस वीडियो tutorials के अंदर मैं आप लोगों को सिखाऊंगा Microsoft Word या फिर दोस्तों ms word के अंदर किस तरीके से प्रिंटेबल लेटर हेड दोस्तों या फिर letterpad design किस तरीके से क्रिएट करते हैं, सब कुछ प्रोसेस आज के इस tutorials के अंदर स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो पर बने रहिए, अंत तक चैनल पर आया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो सबसे पहले दोस्तों स्टेप नंबर वन के अंदर आपको काम करना है पेज का सेटिंग। सबसे पहले दोस्तों आपको पेज का सेटिंग का काम करना है, तो उसके लिए दोस्तों आपको जाना है लेआउट टैब के अंदर, जस्ट आपको यहाँ पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको जाना है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ऑप्शन आपको यहाँ पर ढेर सारा देखने को मिलेगा। तो सबसे पहला ऑप्शन आपको यहाँ पर साइज वाले के अंदर क्लिक करना है। यहाँ पर साइज के अंदर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर देख सकते हो ढेर सारे साइजेस आपको देखने को मिलेगा। अदरवाइज दोस्तों आप लोग यहाँ पर मोर साइजेस के अंदर जाकर आपको न्यू साइज भी क्रिएट कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को प्रिंटेबल आपका प्रिंटर का साइज का अनुसार यहाँ पर दोस्तों मैं आपको एक क्रिएट करना सिखाऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पर मैं ए फोर साइज सेलेक्ट कर रहा हूँ। ए फोर साइज सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर उसके बाद आपको मार्जिन सेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मार्जिन के ऊपर मैं क्लिक करते हुए यहाँ पर आपको मार्जिन नैरो कर सकते हो या फिर दोस्तों इससे भी आपको कम मार्जिन भी दे सकते हो। तो उसके लिए दोस्तों आपको मार्जिन कस्टम सेट करने के लिए यहाँ पर आपको कस्टम मार्जिन है, जस्ट आपको यहाँ पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर मैं फ़िलहाल के लिए नैरो मार्जिन के ऊपर मैं क्लिक करूँगा। तो आप लोग देख सकते हो पेज यहाँ पर कम्प्लीटली सेटिंग हो चुका है। दोस्तों आपको दो स्टेप करना है, सबसे पहले साइज ए फोर, उसके बाद दोस्तों मार्जिन नैरो। तो उसके बाद यहाँ पर आपको डिजाइन करना स्टार्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं सबसे पहला काम शेप का डिजाइन करके आपको बताने वाला हूँ। स्टेप टू के अंदर यहाँ पर मैं शेप का डिजाइन क्रिएट करना सिखाऊंगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो शेप डिजाइन करने के लिए इंसर्ट टैब के अंदर क्लिक करना है। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको इसको पीस का जूम आउट जूम इन करने के लिए आपको कीबोर्ड का कंट्रोल बटन होल्ड करते हुए आपको दोस्तों माउस का स्क्रॉल अप डाउन करते हुए इस तरीके से zoom out zoom in easily कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं सबसे पहला काम इसको शेप के अंदर क्लिक करते हुए रेक्टेंगल शेप के अंदर क्लिक करूंगा। तो यहाँ पर मैं रेक्टेंगल शेप के अंदर क्लिक करते हुए इस तरीके से यहाँ पर प्रॉपरली एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर लेता हूँ कुछ। तो इस टाइप से करने के बाद दोस्तों यहाँ पर मैं आउटलाइन इसको नो आउटलाइन करूँगा, या फिर दोस्तों आपको यहाँ पर फिल कलर यहाँ से आप लोग ये वाला डायरेक्टली ये वाला कलर भी दे सकते हो, थोड़ा सा ऑरेंज टाइप का कलर। अगर आपको दोस्तों पसंद नहीं तो और भी कलर यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर क्लिक करते हुए इसको इसको एडिट करना है इस शेप को। तो उसको एडिट करने के लिए यहाँ पर आपको फॉर्मेट वाले ऑप्शन के बारे में क्लिक करते हुए यहाँ पर आपको एडिट शेप वाले ऑप्शन दिख रहा होगा। तो यहाँ पर क्लिक करते हुए एडिट पॉइंट, तो या फिर दोस्तों आपको इसी के अंदर राइट क्लिक करते हुए यहाँ पर डायरेक्टली एडिट पॉइंट के अंदर भी क्लिक कर सकते हो। दो ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर क्लिक करते हुए आपको दोस्तों थोड़ा सा इसको यहाँ पर क्लिक करते हुए आपको हैंडल देखने को मिलेगा। तो ये वाला हैंडल का आपको पकड़ते हुए थोड़ा सा ऊपर की तरफ इस तरीके से खींचना है।
तो उसके बाद दोस्तों इस वाले पॉइंट के अंदर भी क्लिक करते हुए यहाँ पर भी आपको ये और ये हैंडल देखने को मिलेगा। दोस्तों ये वाला हैंडल को पकड़ते हुए थोड़ा सा नीचे की तरफ इस तरीके से खींचना है। तो खींचने के बाद दोस्तों ये वाला हैंडल को आप चाहे तो थोड़ा सा ऊपर, थोड़ा सा और इसको मैनेज इस तरीके से आपको यहाँ पर जो भी जिस टाइप के अंदर भी आप लोग यहाँ पर करना चाहते हो तो इसको थोड़ा थोड़ा करते हुए इस तरीके से मैनेज वगैरह करते हुए यहाँ पर अटैचमेंट कर सकते हो। तो दोस्तों देख सकते हो इतना तक तो यहाँ पर ईजिली काम हो चुका है मुझे जैसा लग रहा है। तो इसको यहाँ पर क्लिक करने के बाद अब दोस्तों इसको थोड़ा सा यहाँ पर इसको मैनेज करना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो थोड़ा सा इसको यहाँ पर मैं एडिट करते हुए मैनेज कर दूंगा। अब दोस्तों आपको यहाँ पर इसी शेप को आपको एक और कॉपी क्रिएट करना है। तो कंट्रोल डी या फिर दोस्तों कंट्रोल होल्ड करते हुए इस तरीके से हम माउस का लेफ्ट क्लिक से इस तरीके से आपको कॉपी कर सकते हो। तो उसके बाद दोस्तों इसके अंदर यहाँ पर मैं एक ग्रीन कलर इस तरीके से दूंगा। तो अगर आप चाहे तो लाइट सा ग्रीन, डार्क सा ग्रीन, जो भी आपको पसंद है जैसे दे सकते हो। तो ये वाला ग्रीन कलर में देकर इसको यहाँ पर इस वाले शेप को पीछे रख दूंगा। ये शेप को ये वाला शेप के अंदर पीछे रख दूंगा। तो इसके लिए आपको यहाँ पर सेंड बैकवर्ड का ऑप्शन है, जस्ट इस तरीके से क्लिक करते हुए थोड़ा सा आपको यहाँ पर इस टाइप का कॉन्सेप्ट आपको देखने को मिलेगा। तो इसको थोड़ा सा ऊपर करते हुए यहाँ पर आपको इसको थोड़ा सा और ऊपर करते हुए इसको दोस्तों एडिट शेप्स और दोस्तों यहाँ पर एडिट पॉइंट के ऊपर में क्लिक करते हुए सेम प्रोसेस ये वाला पॉइंट का आपको थोड़ा सा ऊपर इस तरीके से करने के बाद कुछ इस टाइप का आपको यहाँ पर शेप देखने को मिलेगा। अदरवाइज दोस्तों अगर आपको इस तरीके से भी मैनेज करना चाहते हो तो भी हम मैनेज वगैरह करते हुए थोड़ा सा यहाँ पर एडिट शेप्स एडिट पॉइंट करते हुए इसी पॉइंट को थोड़ा सा इस तरीके से बिल्कुल ऊपर रखते हुए यहाँ पर आपको काम कर सकते हो। अब दोस्तों आपको ये वाला शेप को ऊपर वाले शेप को अंदर क्लिक करते हुए फॉर्मेट आउटलाइन यहाँ पर वाइट आउटलाइन देना है। तो इसको थोड़ा सा आउटलाइन का वेट यहाँ पर इंक्रीज करना है ताकि यहाँ पर आपकी इस तरीके का कटआउट जैसा आपको लुक देखने को मिले। इस दोनों शेप को सेट करते हुए थोड़ा सा ऊपर, थोड़ा सा इधर करते हुए यहाँ पर इस तरीके से फिलअप कर सकते हो। तो आप लोग देख सकते हो और भी आपको इसको थोड़ा सा ऊपर नीचे करते हुए यहाँ पर मैनेज कर सकते हो और थोड़ा सा इसको आउटलाइन यहाँ पर इंक्रीज करना चाहते हो तो यहाँ से भी और इंक्रीज कर सकते हो। मुझे दोस्तों ये वाला ही इतना ही ठीक ठाक लग रहा है। तो अब दोस्तों यहाँ पर मैं क्या करूँगा, और आपको शेप और पसंद है तो और भी शेप यहाँ पर एडिट कर सकते हो। तो यहाँ पर आप लोग थोड़ा सा इस वाले शेप्स को कंट्रोल डी करते हुए सेम डुप्लीकेट और यहाँ पर आपको कलर ऐड करना है तो ये वाला कलर ऐड करते हुए सेंड बैकवर्ड करते हुए और इस टाइप से भी यहाँ पर आपको डिज़ाइन में क्रिएट कर सकते हो। तो इसको इधर करते हुए थोड़ा सा सेम प्रोसेस अप्लाई करते हुए इस वाले पॉइंट को भी थोड़ा सा यहाँ पर ऊपर की तरफ रखते हुए इस टाइप का यहाँ पर कंसेप्ट दे सकते हो। तो यहाँ पर मुझे इसको देना ज़रूरी नहीं है दोस्तों, इसको डिलीट भी कर सकता हूँ। तो मुझे यहाँ पर ये वाला भी अच्छा ही लग रहा है। अब दोस्तों यहाँ पर मैं एक लोगो अटैच करने के लिए जगह बनाऊंगा, इंसर्ट शेप। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं फिर से यहाँ पर मैं ओवल शेप सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर इस तरीके से एक शेप सेलेक्ट करूँगा। इसको थोड़ा सा इधर उधर करते हुए यहाँ पर एग्जैक्टली इसको सेट करूंगा लोगो रखने के लिए। जस्ट यहाँ पर मैं वाइट कलर आउटलाइन यहाँ पर मैं नो आउटलाइन करूंगा। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा इसको एडिट करने के लिए शेप इफेक्ट के अंदर क्लिक करते हुए यहाँ पर आपको शैडोज के अंदर क्लिक करते हुए थोड़ा सा नीचे वाला शैडो इस तरीके का आपको देना है। तो देने के बाद कुछ इस टाइप से आपको यहाँ पर उभरता हुआ आपको देखने को मिलेगा। अब दोस्तों क्या करना है, आपको सेम प्रोसेस अप्लाई करना है। इसको थोड़ा सा नीचे करते हुए यहाँ पर मैं अप्लाई कर दूंगा। अब दोस्तों आपको नीचे का भी थोड़ा सा आपको एडिट करना है। तो सेम प्रोसेस इंसर्ट शेप, यहाँ पर आपको ये वाला रेक्टेंगल शेप सेलेक्ट करते हुए इस तरीके से रेक्टेंगल प्रॉपरली ड्रॉ करना है। इसको थोड़ा सा ऊपर रखते हुए आउटलाइन आपको नो आउटलाइन। अब दोस्तों यहाँ पर सेम आपको लाइट सा ग्रीन कलर और इसको दोस्तों एडिट शेप से एडिट पॉइंट, ये वाला पॉइंट को थोड़ा सा ऊपर लाइक दिस वन आप लोग देख सकते हो। इसको थोड़ा सा नीचे करते ही यहाँ पर आपको इस तरीके से प्रॉपरली सेट कर देना। अब दोस्तों इसी शेप्स को कंट्रोल और शिफ्ट होल्ड करते हुए यहाँ पर आपको देना चाहूँगा ये वाला। तो आप लोग देख सकते हो ऑरेंज यहाँ पर आ चुका है। जस्ट इसको सेंड बैकवर्ड इस तरीके से रखते हुए इसको भी यहाँ पर edit shapes edit point, just ये वाला पॉइंट को इस तरीके से नीचे कर दूंगा ताकि आपको इस तरीके का इफेक्ट आपको देखने को मिले। जस्ट इसको यहाँ पर आउटलाइन व्हाइट कलर का कर दूंगा और दोस्तों आउटलाइन का वेट सेम प्रोसेस इस तरीके से इंक्रीज कर दूंगा, आप लोग देख सकते हो। अब दोस्तों सेम प्रोसेस इसी शेप्स को अंदर यहाँ पर भी आप लोग काम कर सकते हो। अब आपको इतना तक काम होने के बाद अब आपको दोस्तों स्टेप थ्री के अंदर आपको टेक्स्ट का काम करना है, टेक्स्ट और दोस्तों लोगो का काम करना है। तो आपको यहाँ पर लोगो इंसर्ट करने के लिए इंसर्ट के अंदर क्लिक करते हुए पिक्चर्स के अंदर डी ड्राइव के अंदर क्लिक करना है। अगर आपके पास जहाँ पर लोगो है वहीं से लोगो उठाकर यूज कर सकते हो। मुझे दोस्तों ये वाला लोगो इसको इंसर्ट करूंगा। मुझे यहाँ पर ढेर सारा लोगो अवेलेबल है, अगर आप चाहे तो जो भी लोगो इंसर्ट कर सकते हो। ये वाला लोगो अच्छा लगता है तो इसको मैं इंसर्ट करते हुए रैप टेक्स्ट के ऊपर मैं क्लिक करते हुए इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट करते हुए यहाँ पर मैं ये लोगो को सेट करूंगा। आप लोग देख सकते हो थोड़ा सा इंक्रीज करते हुए यहाँ पर अप्लाई करूंगा। दोस्तों देख सकते हो कितना प्यारा और खूबसूरत सा यहाँ पर लोगो भी अटैच हो चुका है। अब दोस्तों आपको यहाँ पर टेक्स्ट अप्लाई करना है, जो भी यहाँ पर लोगो के अंदर टेक्स्ट है वही टेक्स्ट आपको अटैच करना है। तो इंसर्ट टेक्स्ट को आपको काम करना है। तो word art, word art style one, just यहाँ पर क्लिक करते हुए होम नो स्पेसिंग, जस्ट आपको यहाँ पर क्लिक करते हुए इसके अंदर आपको यहाँ पर फॉन्ट देना है। आपको फॉन्ट के अंदर भी काम करना बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ पर आपको फॉन्ट देना है, एक बोल्ड सा फॉन्ट। यहाँ पर मैं इम्पैक्ट फॉन्ट दे रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं टाइप कर रहा हूँ इस तरीके से मैंने यहाँ पर टाइप किया। इसको कॉलर यहाँ पर मैं प्रॉपरली वाइट दूंगा और दोस्तों यहाँ पर इस तरीके से फॉन्ट साइज इंक्रीज करूँगा। आपको जितना इंक्रीज करना है वो आप लोग इंक्रीज कर सकते हो अपने डिज़ाइन के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर मैं इसको सबसे पहले तो फोर्टी का फॉन्ट साइज देना चाहूँगा। तो आप लोग देख सकते हो प्रॉपरली आपको ये लोगो को अलाइजमेंट के अंदर आपको इसको सेट करना है। तो इसको इधर इस तरीके से रखते हुए अटैच कर देना है। तो दोस्तों देख सकते हो प्रॉपरली कितना प्यारा तरीके से स्कूल का नेम भी आ चुका है। इसको यहाँ पर थोड़ा सा फॉन्ट साइज 44 वगैरह इस तरीके से देकर अटैच कर सकते हो। तो उसके बाद यहाँ पर आपको जो भी एड्रेस, जो भी ई एस टी डी वगैरह है वो आप लोग अटैच कर सकते हो। फ़ोन नंबर वगैरह नीचे की तरफ भी आप लोग यहाँ पर अटैच कर सकते हो। तो क्या करना है, इसको थोड़ा सा और एडिट करने के लिए यहाँ पर आप टेक्स्ट इफेक्ट के अंदर क्लिक करते हुए थोड़ा सा शैडोज आपको क्रिएट कर देना है नीचे की तरफ का, कुछ इस टाइप से। और आपको दोस्तों देख सकते हो कितना प्यारा लुक आपको देखने को मिल चुका है। अब दोस्तों फिर से insert word word style one, just home, no spacing, apply no spacing करना है। जस्ट आपको इधर करते हुए यहाँ पर आपको एड्रेस टाइप करना है। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर एड्रेस अटैच किया, जस्ट इसको क्लिक करते हुए अटैच कर दूंगा। अब दोस्तों क्या करना है, इसके अंदर आप लोग कॉलर वगैरह जो भी पसंद है वो सेलेक्ट कर सकते हो, अटैच कर सकते हो। मुझे यहाँ पर व्हाइट ही कलर करना है, इसको थोड़ा सा यहाँ पर फॉन्ट अटैच करना चाहूँगा, ये वाला आइकॉन, इसको बोल्ड करते हुए यहाँ पर अटैच करते हुए इसको थोड़ा सा फॉन्ट साइज 14 या फिर 16 के आसपास करते हुए यहाँ पर मैं अटैच करूँगा, आप लोग देख सकते हो। और इसी टेक्स्ट को कंट्रोल और शिफ्ट होल्ड करते यहाँ पर टाइप करूँगा ई एस टी डी। तो यहाँ पर इस तरीके से E S T D two thousand fifteen यहाँ पर मैं टाइप करते हुए इसको दोस्तों यहाँ पर फॉन्ट ये वाला चुंक 5 वाला फॉन्ट देकर इसको अनबोल्ड करते हुए यहाँ पर मैं कलर थोड़ा सा येलो कलर या फिर दोस्तों थोड़ा सा लाइट सा येलो, थोड़ा सा ब्लू सा येलो इस टाइप का, और यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा फॉन्ट साइज लाइक दिस इस तरीके से इंक्रीज करते हुए यहाँ पर इस तरीके से अटैच कर दूंगा। राइट साइड लेफ्ट साइड जहाँ पर आपको इस तरीके से अप्लाई करना है तो यहाँ पर भी ज़्यादा अच्छा लग रहा है, तो इसके अंदर आपको इस तरीके से अटैच करना है। दोस्तों देख सकते हो प्रॉपरली यहाँ पर हेडिंग लग कर तैयार हो चुका है। अब दोस्तों क्या करना है आपको, आ, आपको सिंपली यहाँ पर एक लाइन अलाइनमेंट आपको देना है। तो आपको यहाँ पर इंसर्ट फिर से शेप, यहाँ पर आपको लाइन शेप जस्ट इसके ऊपर मैं क्लिक करते हो एग्जैक्टली इस तरीके से शिफ्ट होल्ड करते हुए यहाँ पर लाइन क्रिएट करना है। दोस्तों यहाँ पर आपको लाइन कलर सेम ग्रीन और दोस्तों सेम प्रोसेस यहाँ पर आपको वेट इंक्रीज कर देना है, लाइक थ्री पी टी के आसपास या फिर मे बी टू पी टी के आसपास इस तरीके से देकर आपको थोड़ा सा आ, इसको ऊपर करते हुए यहाँ पर आपको अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं इसको अटैच करते हुए इसको सेम प्रोसेस कंट्रोल और शिफ्ट होल्ड करते हुए कॉपी करते हुए यहाँ पर इसको वेट थोड़ा सा कम करूँगा पतला, और इसको थोड़ा सा यहाँ पर ऊपर करते हुए यहाँ पर अटैच करते हुए इसको दोस्तों कलर ये वाला ऑरेंज दूंगा। तो आप लोग देख सकते हो प्रॉपरली कितना प्यारा तरीके से यहाँ पर स्टाइलिश लुक यहाँ पर आपको देखने को मिल सकेगा। यहाँ पर आप चाहे तो फ़ोन नंबर, यहाँ पर आप चाहे तो जो भी और डिटेल्स वगैरह है वो अटैच कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं रजिस्ट्रेशन नंबर, रेफरेंस नंबर वगैरह टाइप करना चाहूँगा। तो यहाँ पर मैं word word style one same home no spacing, यहाँ पर मैं टाइप करूँगा रजिस्ट्रेशन नंबर। तो इस तरीके से रेफरेंस नंबर, तो कुछ इस टाइप से यहाँ पर मैं रेफरेंस नंबर टाइप करूँगा। जस्ट यहाँ पर 14 का फॉन्ट साइज दूंगा और इसी को कंट्रोल और शिफ्ट होल्ड करते हुए यहाँ पर अटैच करते हुए यहाँ पर मैं टाइप करूँगा डेट। तो आप लोग देख सकते हो इसको इस तरीके से अंडरस्कोर देकर यहाँ पर अप्लाई कर देना है। तो आप लोग देख सकते हो कितना प्यारा तरीके से यहाँ पर काम हो चुका है। अब आपको दोस्तों और एक काम करना है, यहाँ पर आपको वाटर मार्क क्रिएट करना है। तो उसके लिए दोस्तों आपको सेम इंसर्ट शेप यहाँ पर आपको ये वाला के अंदर क्लिक करते हुए रेक्टेंगल शेप शिफ्ट होल्ड करते हुए ड्रॉ करते हुए राइट क्लिक करते हुए फॉर्मेट शेप के अंदर क्लिक करते हुए यहाँ पर आपको फील्ड वाले ऑप्शन के ऊपर में क्लिक करते हुए यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन है पिक्चर्स और टेक्सचर फिल, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको फाइल के अंदर क्लिक करना है। जस्ट यहाँ पर क्लिक करते हुए आपको जाना है आगे, मैंने जो लोगो सेलेक्ट किया था वही लोगो आपको सेलेक्ट करते हुए इंसर्ट कर देना है। तो सेम प्रोसेस है, कुछ भी दिक्कत वाली बात नहीं, आउटलाइन नो आउटलाइन। इसके अंदर आप लोग इफेक्ट या फिर शैडोज वगैरह चाहते हो तो यहाँ पर शैडोज वगैरह भी आपको देखने को मिलेगा। इफेक्ट के अंदर ढेर सारे ऑप्शन है, जो शैडोज वगैरह इस तरीके से देगा। थोड़ा सा आपको यहाँ पर साइज़ बढ़ाकर थोड़ा सा साइज़ छोटा करते हुए इसको दोस्तों अलाइजमेंट यहाँ पर सेंटर और दोस्तों आपको मिडल करते हुए इस तरीके से अप्लाई करते हुए यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा आप पिक्चर्स और टेक्सचर फिल के अंदर ही ट्रांसपेरेंसी का। जस्ट इसको इस तरीके से स्लाइड करते हैं, आपको जितना चाहिए ट्रांसपेरेंसी उस हिसाब से आपको यहाँ पर डिजाइन्स में मैनेज कर सकते हो। आप लोग देख सकते हो कितना प्यारा ट्रांसपेरेंसी आ चुका है। थोड़ा सा आपको कम करते हुए यहाँ पर आप लोग यूज़ कर सकते हो। अब दोस्तों आपको लास्ट का काम है यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट नंबर अटैच करने के लिए। तो उस हिसाब से दोस्तों इसी टेक्स्ट को कंट्रोल और शिफ्ट होल्ड करते हुए यहाँ पर कॉपी करते हुए इसके अंदर क्लिक करते हुए यहाँ पर मैं टाइप करूँगा पी एच यानी कि फ़ोन नंबर। तो इसको सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर थोड़ा सा बोल्ड फॉन्ट दूंगा, चुंग फाइव या फिर दोस्तों इम्पैक्ट वगैरह फॉन्ट देकर इसको यहाँ पर भी सेम ग्रीन कलर ही दूंगा। इसको थोड़ा सा फॉन्ट साइज यहाँ पर इंक्रीज करते हुए ट्वेंटी के आसपास रखते हुए इधर इस तरीके से प्रॉपरली अटैच कर दूंगा। आप लोग देख सकते हो कितना प्यारा और अच्छा यहाँ पर डिजाइन्स आपको क्रिएट हो चुका है। अब दोस्तों आपको इसी टेक्स्ट को क्लिक करते हुए कंट्रोल और होल्ड करते हुए कॉपी करते हुए यहाँ पर आपको वेबसाइट वगैरह अप्लाई करना है। जैसे कि तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर मैंने टाइप किया। अब दोस्तों यहाँ पर मैं देखने को मिले जस्ट इसको यहाँ पर एक अंडरलाइन अप्लाई कर देना है, तो और भी ज़्यादा सुंदर और खूबसूरत सा डिजाइन देखने को मिलेगा। आ, इस तरीके से आपको यहाँ पर अटैच करते हुए मैनेज करना है, या फिर आप चाहे तो इसको अलाइजमेंट सेंटर वगैरह भी करते हुए यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो और भी ज़्यादा खूबसूरत और सुंदर लुक आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों देख सकते हो इसके अंदर आपको सेम क्या करना है, जस्ट आपको टेक्स्ट कलर वाइट देना है ताकि इस तरीके से आपको डिजाइन्स में कितना प्यारा और ब्यूटीफुल सा लुक आपको देखने को मिलेगा। तो कुछ इस तरीके से दोस्तों प्रॉपरली प्रिंटेबल मैंने एक खूबसूरत सा और beautiful letter pad design create करके आपको दिखा चुका हूँ Microsoft Word के अंदर। इसी तरीके से दोस्तों आप लोग भी Microsoft Word का यूज़ करते हुए printable letter pad या फिर दोस्तों letterhead design क्रिएट करते हुए इसको इजीली यूज कर सकते हो। तो दोस्तों आप लोगों का आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल पर आए तो सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूँ अगले वीडियो पर किसी नए टॉपिक के ऊपर में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।